हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है स्टडी ऑफ एजुकेशन सब्जेक्ट में। और आज की क्लास में हम लोग व्यक्तित्व आविष्कारका के अंतर्गत Minnesota multiphasic personality test यानी MMPI-2 को पढ़ेंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो Minnesota multiphasic personality test या MMPI-2 है, तो ये एक तरीके का परीक्षण होता है। इसके द्वारा पर्सनालिटी की माप की जाती है, ठीक है। और ये जो आता है वो हमारा व्यक्तित्व आविष्कारता यानी पर्सनालिटी इन्वेंटरीज के अंतर्गत आता है, ठीक है। ये जो परीक्षण होता है वो व्यक्तित्व आविष्कारक यानी पर्सनालिटी इंटरवेंटरीज के इन्वेंटरीज के अंतर्गत आता है। तो आज हम इसी को पढ़ेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस परीक्षण का जो निर्माण है सबसे पहले जो है हाथवे तथा मैकिनले ने 1940 में किया था। इस परीक्षण में क्या होता था, इस परीक्षण का जो प्रारूप या स्ट्रक्चर जो होता था, इसमें 550 यानी 550 एकांश, एकांश का मतलब यहाँ प्रश्न से है, एकांश थे और प्रत्येक का जो एक प्रत्येक एकांशों का जो उत्तर होता था वो तीन तरीके से देना होता था, या तो वो इनका जो ऑप्शन होता था वो सही गलत कह नहीं सकते, इस तरीके के तीन ऑप्शन होते थे, उसके अनुसार उसका आंसर करना होता था, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आया कि इन तीनों में से किसी एक का जो दिए गए प्रश्न के संदर्भ में उनको व्यक्ति को सही लगता था, क्या होता था तो व्यक्ति उसका चयन कर लेता था और उसी तरह उसका क्या करता था, जवाब देता था। तो इस तरीके से जो है इस परीक्षण का जो निर्माण था वो हाथवे तथा मैकगिनले ने 1940 में किया। और इस परीक्षण में जो है 550 क्या होते थे, प्रश्न होते थे, जिनके प्रत्येक एकांश के तीन उत्तर होते थे। तीन उत्तर यानी तीन ऑप्शन उत्तर जो होते थे वो ऑप्शन में होते थे, जैसे सही गलत या कह नहीं सकते, ठीक है। तो इन तीनों में से किसी एक का एक का जो दिए गए प्रश्न के संदर्भ में सही लगता था, व्यक्ति क्या करता था, उसका चयन कर लेता था और उसी तरह उसका जवाब देता था। और देखिए, इस आविष्कार का के दो फॉर्म होते हैं, ठीक है। व्यक्तिगत कार्ड प्रतिरूप यानी इंडिविजुअल कार्ड फॉर्म में, यानी ये जो परीक्षण है वो इंडिविजुअल फॉर्म में भी होता था, और जो है सामूहिक पुस्तिका प्रतिरूप यानी सामूहिक रूप में भी इसका परीक्षण जो है होता था, ठीक है। आगे चलते हैं तो देखिए 1989 में जो MMPI का एक विकसित प्रारूप जो है वो डेवलप किया गया, ठीक है। और किसके द्वारा डेवलप किया गया, तो ये वुचर, डॉलस्ट्रॉम, ग्राहम टेलेगन तथा क्रेमर, ठीक है, ग्राहम टेलेगन तथा क्रेमर द्वारा तैयार किया गया। इसमें क्या था, पहले जो 550 एकांश थे, लेकिन अब इसमें कितने एकांश हो गए, 567 एकांश कर दिए गए। और इन एकांशों का जो जो आंसर करना था वो सही या गलत में से किसी एक को चुनकर देना था, ठीक है। इसे ही क्या बोला गया, MMPI-2 बोला गया, ठीक है। तो इस तरीके से इसे ही जो हम बोलेंगे वो MMPI-2 बोला गया। अब देखिए MMPI-2 में कितने, 13 मापनी होती थी, ठीक है, 13 मापनी इसके अंतर्गत बताई गई हैं। तो जिसमें से 9 जो होती हैं वो नैदानिक मापनी होती हैं, एक जो होती है पुरुषत्व स्त्रीत्व मापनी होती है, और तीन जो मापनी होती है वो हमारी वैधता मापनी होती है। तो आइए एक एक करके इनको पढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं तो नैदानिक मापनी की। देखिए नैदानिक मापनी जो है पहला जो है कि जो तेरह मापनी M M P I two में जो है तेरह मापनी होती हैं, जिनमें से नौ जो है नैदानिक मापनी होती हैं, ठीक है। इस मापनी के अंतर्गत क्या मापा जाता है कि जो मनोवैज्ञानिक समस्याएँ होती हैं उसको क्या कर, किया जाता है, इसके अंतर्गत मापा जाता है। जैसे कि मनोविदालिता, विषाद, स्थिर व्यामोह, ये सारी जो है मनोवैज्ञानिक समस्याएँ हैं, इनका मापन इसके अंतर्गत किया जाता है। तो दे आइए देख लेते हैं नौ तरीके की नैदानिक माप, इनके अंतर्गत मनोवैज्ञानिक समस्याएँ का मापन होता है। तो सबसे पहले देखिए रोग भ्रम, देखिए इसका डिटेल्स अभी इसमें कवर नहीं करेंगे क्योंकि ये आ, हम इस यहाँ जान रहे हैं कि Minnesota multiphasic personality test क्या होता है। तो ये सारी जो समस्याएं हैं वो हम दूसरे लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तो पहले किसी और लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे, केवल यहाँ हम इनका नाम बता देते हैं, ठीक है। देखिए रोग भ्रम, दूसरा है उन्माद, तीसरा है विषाद, चौथा है मनोविकृति विचलन। ये सारे जो इन सबको इन सारे शॉर्टकट से दिखाया जाता है, ठीक है। पांचवा स्थिर व्यामोह है, छठवां मनोविदालिता, सातवां अल्पोन्माद, आठवां बाह्यता और नौवां सामाजिक अनुबंध अंतर्मुखता। तो इस तरीके से जो नाइन मापनी है, इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत नौ मापनी जो है, नौ मनोवैज्ञानिक समस्याओं का क्या किया जाता है, मापन किया जाता है। आगे चलते हैं तो एक जो है जो एक मापनी जो है पुरुषत्व स्त्रीत्व मापनी है। इसके अंतर्गत क्या किया जाता है, इसमें जो है व्यक्तियों के केवल जो स्त्रीत्व तथा पुरुषत्व से रिलेटेड जो गुण होते हैं उनका मापन किया जाता है। यानी जो स्त्रियों में जो संबंधित जो गुण होते हैं और पुरुषों से संबंधित जो गुण होते हैं उनका जो है इस इसमें क्या किया जाता है, मापन किया जाता है। आगे चलते हैं तो देखिए तीन और आगे जो है तेरह मापनी में से तीन जो है वैधता मापनी होती है। अब ये वैधता मापनी क्या होती है, तो इसमें जो जो परीक्षार्थी होते हैं, यानी जो जिनका टेस्ट हम ले रहे हैं, जिनका परीक्षण कर रहे हैं, उनकी जो अनुक्रिया या पूर्वाग्रह का मापन किया जाता है। अब देखिए पूर्वाग्रह, यहाँ पूर्वाग्रह क्या बोलते हैं, पूर्वाग्रह का मतलब होता है यहाँ कि पूर्व में जो निर्णय ले लिया गया, ठीक है, पूर्व में जो निर्णय ले लिया जाता है उसे पूर्वाग्रह। और इसको और सिंपल करके देखा जाए तो देखिए किसी मामलों या तथ्यों की जांच किए बिना ही क्या बना लेना, अपनी राय बना लेना, ठीक है। इस तरीके से क्या होता है पूर्वाग्रह का यहाँ जो मतलब जो परीक्षार्थी हैं उनके अनुक्रिया का हम क्या, उनके अनुक्रिया जो पूर्वाग्रह है उसका मापन करते हैं। यानी कि जो वो अनुक्रिया करते हैं उसको जांच करते हैं कि उनके पूर्वाग्रह का हम यहाँ क्या करते हैं, मापन करते हैं। और कितने तरीके से करते हैं, तीन तरीके से करते हैं, यानी L scale, two scale, three scale. देखिए जब हम इसको पढ़ेंगे तो इससे थोड़ा आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए जो पूर्वाग्रह का मतलब यहाँ होता है कि किसी मामले के तथ्यों की जांच किए बिना ही क्या करना, उसके संबंध में कोई अपनी राय बना लेना, ठीक है।
तो पहला जो है वो एल स्केल, इसको एल स्केल का यहाँ तात्पर्य है लाई, यानी इसका फुल फॉर्म क्या है, लाई स्केल, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसमें ज़रूरत से ज़्यादा गुणों के होने का दावा करने की प्रवृत्ति, यानी कह सकते हैं जिसे साधारणतः झूठ बोलने की प्रवृत्ति का मापन होता है, ठीक है। जैसे कुछ लोग आप देखें कि अपने में अपने में खूब बड़ाई करेंगे या मतलब अपने में बताएंगे कि ये सारे गुण मेरे अंदर हैं, ये सारी चीज़ें मेरे अंदर होती हैं, एक्चुअली में उनके अंदर ये होती नहीं। तो ये इस तरीके की जो टेंडेंसी होती है इसका मापन करने के लिए हम क्या करते हैं, एल स्केल मापनी का, एल स्केल वैधता मापनी का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा बात करेंगे के स्केल। देखिए इसमें सामान्य समस्याओं को भी मानने से मना करने की प्रवृत्ति का मापन होता है, ठीक है। के स्केल का यहाँ फुल फॉर्म जो है हम देख लेते हैं। यहाँ के स्केल का है करेक्शन स्केल, ठीक है। इसमें क्या होता है कि सामान्य जो समस्याएं होती हैं, ठीक है, जो एक सामान्य समस्या भी होती है तो उसको हम मानने से क्या कर देते हैं, मना कर देते हैं। तो ये सारी जो ये ऐसी प्रवृत्ति है उसका क्या करते हैं, इसके अंतर्गत मापन किया जाता है। और तीसरा एफ स्केल वैधता मापनी। देखिए जो एफ वैधता मापनी है जो इसको इंग्लिश में जो है फ्रिक्वेंसी स्केल बोलते हैं। इसके द्वारा जो है दिए गए उत्तरों में असंगतता या जिसे मनगढ़ंत उत्तर देने की प्रवृत्ति का कहते हैं, ठीक है, का मापन किया जाता है। यानी कि देखिए जब किसी व्यक्ति से कोई आंसर क्वेश्चन हम पूछते हैं तो वो क्या करता है, कुछ भी आंसर उसका आंसर कर देते हैं, मतलब उस क्वेश्चन से कोई रिलेशन नहीं होता उस आंसर का, मन मनगढ़ंत कुछ भी वो बोल देते हैं। तो ये जो प्रवृत्ति होती है इसका मापन करने के लिए हम क्या करते हैं, एफ वैधता मापने का प्रयोग करते हैं। तो इस तरीके से देखिए हम लोग ने देखा कि ये Minnesota multiphasic personality test क्या होता है, इनका निर्माण किसने किया था, हाथवे मैकिनले ने 1940 में किया था। पहले इनमें 550 एकांश मतलब हुआ करते थे। उसके बाद जब आ, मतलब इसका विकसित प्रारूप डेवलप किया गया तो उसे ही क्या बोल दिया गया, MMPI-2 बोला गया। और इसके अंतर्गत 13 मापनी हम लोग ने देखी, जिसमें से 9 नैदानिक मापनी थी, ठीक है, एक पुरुषत्व स्त्रीत्व मापनी थी, तीसरी वैध, तीन वैधता मापनी थी। तो इस तरीके से हम तीनों को एक एक करके हम लोगों ने देखा। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, लगी होगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती थी, अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और कोई भी सजेशन हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, पढ़ते रहें मेरे साथ। Thank you.